नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त है वन रक्षक राजन SANODIYA। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आपके लिए विज्ञान के ऐसे फैक्ट लेकर आया है जिन पर दोस्तों अक्सर हमारी नज़र नहीं जाती, लेकिन ये फैक्ट क्वेश्चन के रूप में एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो आपको क्या करना है, इन फैक्टों पर एक नज़र मार लेना है, याद कर लेना है। देखो, जो चीज़ समझ में नहीं आती उसे याद कर लो, ठीक है, रट्टा मार लो। ऐसा मैं भी करता हूँ और आपको भी करना चाहिए, क्योंकि अब समय कम बचा हुआ है हमारे पास, ठीक है। एक नज़र मार लोगे एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आएंगे तो आपसे बन जाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। ऊतक जो मुंह के भीतरी स्तर का निर्माण करता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं सरल शल्की एपिथेलियम। क्या कहते हैं? सरल शल्की एपिथेलियम ऊतक जो होता है हमारे मुंह के भीतरी स्तर का निर्माण करता है। ऊतक जो मनुष्य में पेशियों को अस्थि से जोड़ता है उसको कांड्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? कांड्रा कहते हैं। ऊतक जो पौधों में भोजन का संवहन करते हैं फ्लोएम, ये तो आपको पता होगा, और जो जल का संवहन करते हैं उसको जाइलम कहते हैं, ठीक है। ऊतक जो हमारे शरीर में वसा का संचय करता है उसे एडिपोज टिश्यू या वसामय ऊतक कहते हैं। और तरल आधात्रित सहित संयोजी ऊतक किसे कहते हैं? रक्त को कहते हैं, ये भी आपको याद होगा, है ना। मस्तिष्क में स्थित ऊतक क्या है? तंत्रिका ऊतक होता है, जिसे हम क्या कहते हैं? न्यूरॉन कहते हैं, ठीक है। चलिए, नारियल का रेशा याद रखना स्क्लेरेनकाइमा ऊतक का बना होता है। इनके नाम भी बड़े अटपटे टाइप के होते हैं। स्क्लेरेनकाइमा ऊतक का कौन बना होता है? नारियल का रेशा। अगर आप एक बार नज़र मार लोगे और ये फैक्ट अगर डायरेक्ट क्वेश्चन के रूप में एग्जाम में आए तो आपसे बनेंगे, ठीक है। हमारे गति में, हमारे शरीर में गति के लिए उत्तरदायी ऊतक कौन सा होता है? तो याद रखना पेशीय ऊतक जो होता है हमारे शरीर में गति के लिए उत्तरदायी ऊतक होता है। प्ररोह का, प्ररोह मतलब क्या होता है दोस्तों? पादप होता है, ठीक है। शीर्षस्थ विभज्योतक जो होता है पौधे के तने और जड़ की वृद्धि वाले भाग में पाया जाता है। इससे क्या होता है? पौधे की ऊंचाई में वृद्धि होती है, ठीक है। शीर्षस्थ विभोजक जो पौधे के तने होते हैं और जड़ की वृद्धि वाले भाग दोनों में पाया जाता है प्ररोह का शीर्षस्थ विभज्योतक, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको याद रखना है तंत्रिका ऊतक की कोशिकाओं को तंत्रिका कोशिका या न्यूरॉन कहा जाता है। ये तो आपको पता होगा, very very most important fact है, है ना। एक तंत्रिका कोशिका की लंबाई देखो, याद रखना एक मीटर तक हो सकती है। कितनी हो सकती है? एक तंत्रिका कोशिका की लंबाई एक मीटर तक हो सकती है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मरुस्थलीय पौधों में उनकी बाहरी सतह वाले एपिडर्मिस में क्यूटिन नामक पदार्थ पाया जाता है। कौन सा पदार्थ पाया जाता है? क्यूटिन नामक पदार्थ पाया जाता है मरुस्थलीय पौधों में, ठीक है, जो पौधों के अवांछित जल के ह्रास को रोकता है, ठीक है। याद रखना जो मरुस्थलीय पौधे होते हैं तो वैसे ही तो पानी की कमी होती है, ठीक है, तो अवांछित जल के ह्रास को रोकने के लिए उसमें याद रखना क्यूटिन नामक पदार्थ उनकी बाहरी सतह जो एपिडर्मिस होती है उसमें पाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीव जगत का सबसे बड़ा फाइलम आर्थ्रोपोडा होता है, ठीक है, और पादप वर्ग का उभयचर ब्रायोफाइटा होता है। अब इन चीज़ों को आपको ब्रायोफाइटा, आर्थ्रोपोडा, ठीक है, ये सब चीज़ें समझ में आ जाती हैं, ठीक है, लेकिन उसके लिए समय चाहिए, ठीक है, और अपने पास समय अब कम बचा हुआ है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट अभी हाल ही में इनको याद कर लो। नेक्स्ट है, सरलतम पौधों को किस वर्ग में रखा गया है? थैलोफाइटा वर्ग में रखा गया है। पोरीफोरा समूह के जीवों को सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? तो स्पंज के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, जीवों के उस समूह का नाम बताइए जिनकी त्वचा शल्क और प्लेटों से ढकी रहती है, उसका नाम है मत्स्य, मछली जो होता है, ठीक है। और स्तनधारी जो अंडे देते हैं, दोनों नाम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इकिडना और प्लेटिपस, याद रखना है ना, इकिडना और प्लेटिपस स्तनधारी हैं जो अंडे देते हैं। नेक्स्ट है, भेल किस अंग से सांस लेता है? नील भेल जो मछली होती है वो फेफड़े से सांस लेती है। मूंगफली और बादाम के छिलकों में याद रखना स्क्लेरेन्काइमा पाया जाता है, ठीक है, ऊतक, है ना। मैं आपको बहुत अच्छे से डिटेल से समझाता दोस्तों, लेकिन समय का अभाव है, आपके पास भी है, अब समय का अभाव है और मेरे पास भी है, ठीक है। चलिए, ट्रेकिया और अंडवाहिनी में पाए जाने वाले ऊतक का नाम है पक्ष्माभ एपिथेलियम ऊतक। ट्रेकिया और अंडवाहिनी में ये ऊतक पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा शरीर का बाहरी एवं भीतरी रक्षक का जो आवरण है एपिथेलियम ऊतक बनाते हैं, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा वाहिनी एवं सखी कोशिकाएं किसके जाइलम एवं फ्लोएम में पाई जाती हैं? तो एंजियोस्पर्म के दोस्तों याद रखना, इसमें वाहिनी एवं सखी कोशिकाएं पाई जाती हैं। नेक्स्ट है, कार्क में किसके जमाव के कारण अतिरिक्त सुरक्षा उत्पन्न होती है? तो ये याद रखना सुबेरिन, ठीक है। रॉबर्ट हुक का नाम आपने सुना होगा, जिन्होंने कोशिका की खोज की थी, तो उन्होंने कार्क नाम का जो वृक्ष होता है उसी की छाल से उसमें खोज की थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, वर्गीकरण विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? कैरोलस लीनियस को कहा जाता है। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस, मेंढक का वैज्ञानिक नाम राना टिग्रिना, बिल्ली का वैज्ञानिक नाम फेलिस डोमेस्टिका और बाघ का वैज्ञानिक नाम फेलिस फॉरेस्टिका होता है, ठीक। सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, उस फाइलम का नाम बताइए जिनके शरीर पर कवच होता है, तो मोलस्क याद रखना, ये ऐसा फाइलम है जिनके शरीर पर कवच होता है। स्पाइरोगाइरा क्या है? स्पाइरोगाइरा एक शैवाल है, ये जल में पाया जाता है और यह पादप जगत के थैलोफाइटे वर्ग का जीव है। कौन? स्पाइरोगाइरा, ठीक है। प्लांटी वर्ग को कितने भागों में बांटा गया है? तो याद रखना पांच वर्गों में बांटा गया है, थैलोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ब्रायोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, थैलोफाइटा जो मुख्य रूप से कहाँ पाए जाते हैं? तो याद रखना थैलोफाइटा के जीव मुख्य रूप से जल में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, उस जीव जगत का नाम बताइए जिनके गमन के लिए सिलिया फ्लैजेला नामक संरचना पाई जाती है, तो याद रखना प्रोटिस्टा जगत है। और व्हिटेकर के द्वारा प्रस्तुत जीवों के पांच जगत कौन से हैं? तो मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखना है उन जीवों के नाम बताइए जो वर्गीकरण से बाहर रखे गए हैं। वायरस और प्रियोन को वर्गीकरण से बाहर रखा गया है। आदिम जीव किन्हें कहते हैं? याद रखना कुछ जीव समूह की शारीरिक संरचना में प्राचीन काल से लेकर आज तक कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ, ऐसे जीवों को आदिम जीव कहते हैं और जिनमें परिवर्तन हुआ है उसे उन्नत जीव कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा बाह्य कंकाल और अंतः कंकाल में अंतर आपको याद रखना है। आर्थ्रोपोडा, इकाइनोडर्मेटा और मोलस्क में बाह्य कंकाल पाया जाता है और मत्स्य, उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनपायी जितने भी होते हैं इनमें अंतः कंकाल पाया जाता है। नेक्स्ट है, एक बीजपत्री का उदाहरण सबसे याद रखना है, पेडियो पेपियो पेडिलम, पेपियो पेडिलम ये एक बीजपत्री है और आपका आइकोमिया ये द्विबीजपत्री है, ठीक है।
चलिए भाई, फ़ोन आ गया था बीच में, कोई दिक्कत की बात नहीं है, है ना। ये नाम याद रखना है। एक बीज पत्री का नाम है पेपियोपेडिलम और दूसरी बीज पत्री का नाम है आइपोमिया, ठीक है। और पक्षी याद रखना, कबूतर मुर्गी इनको पक्षी कहते हैं और मनुष्य गाय चूहा बिल्ली आदि इनको स्तनधारी कहते हैं। इनमें जो अंतर है आपको सब पता होना चाहिए कि पक्षी जो है इनका शरीर पंखों से ढका रहता है, ठीक है, और इनमें दुग्ध ग्रंथियाँ नहीं पाई जाती और ये अंडे देते हैं, ठीक है। और स्तनधारी क्या होते हैं, शरीर पर बालयुक्त त्वचा पाया जाता है, इनमें नवजात के पोषण के लिए दुग्ध ग्रंथियाँ पाई जाती हैं, शिशु को जन्म देते हैं और उदाहरण आपको पता है मनुष्य गाय चूहा बिल्ली आदि, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, इतना है दोस्तों, बस ये छोटा सा वीडियो मैं आपको बनाया हूँ, मात्र छः मिनट का वीडियो है, लेकिन इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है, याद कर लेना। थोड़ा समय का अभाव था, है ना, और थोड़ा सा अभी मेरी वर्किंग थोड़ी बिजी चल रही है, तो मैं आपको बस वीडियो बना के दे दूंगा जैसे फ्री होता हूँ। Thank you, जय हिंद, जय भारत।